आज हम बात करेंगे भारत के पांच रहस्यमय मंदिर की। idana mata mandir. क्या आपने कभी किसी देवी की प्रतिमा को अग्नि स्नान करते हुए देखा है? सुनने में भले ही यह किसी फिल्म की कहानी सा लगता है, लेकिन यह सत्य है। राजस्थान के उदयपुर जिले के बम्बोरा गांव में इडाना माताजी की विशाल प्राकृतिक प्रतिमा स्वयं अग्नि स्नान करती है। जो भी भक्त अग्नि स्नान के दर्शन कर लेता है तो वो अपने आप को धन्य समझता है। कहा जाता है कि जब देवी मां पर चुनरी, लच्छा, नारियल का भार बढ़ जाता है तो वे स्वयं अग्नि स्नान कर भक्तों को अपने अलौकिक स्वरूप का दर्शन देती है। idana mata mandir के सेवक बताते हैं कि आश्चर्यजनक बात अग्नि स्नान के दौरान मंदिर में रखा पूरा सामान जल जाता है, लेकिन मंदिर में माता की प्रतिमा और उस पर एक चुनरी आग में भी सही सलामत रहती है। jwala mandir. ज्वाला देवी का मंदिर हिमाचल के कांगड़ा घाटी के दक्षिण में स्थित है। यह मां सती के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। यहाँ माता की जीभ गिरी थी। हजारों वर्षों से यहाँ स्थित देवी के मुख से अग्नि निकल रही है। kanya kumari mandir. समुद्री तट पर ही कुमारी देवी का मंदिर है, जहाँ देवी पार्वती के कन्या रूप को पूजा जाता है। मंदिर में प्रवेश के लिए पुरुषों को कमर से ऊपर के वस्त्र उतारने पड़ते हैं। प्रचलित कथा के अनुसार देवी का विवाह संपन्न न हो पाने के कारण बच गए दाल चावल बाद में कंकर बन गए। आश्चर्यजनक रूप से कन्याकुमारी के समुद्र तट की रेत में दाल और चावल के आकार और रंग रूप के कंकर बड़ी मात्रा में देखे जा सकते हैं। करनी माता का मंदिर। करनी माता का यह मंदिर जो बीकानेर, राजस्थान में स्थित है, बहुत ही अनोखा मंदिर है। इस मंदिर में रहते हैं लगभग बीस हजार काले चूहे। करणी देवी, जिन्हें दुर्गा का अवतार माना जाता है, के मंदिर को चूहों वाला मंदिर भी कहा जाता है। यहाँ चूहों को काबा कहते हैं और इन्हें बाकायदा भोजन कराया जाता है और इनकी सुरक्षा की जाती है। यहाँ इतने चूहे हैं कि आपको पांव घिसट कर चलना पड़ेगा। अगर एक चूहा भी आपके पैरों के नीचे आ गया तो अपशकुन माना जाता है। कहा जाता है कि एक चूहा भी आपके पैर के ऊपर से होकर गुजर गया तो आप पर देवी की कृपा हो गई समझो, और यदि आपने सफेद चूहा देख लिया तो आपकी मनोकामना पूर्ण हुई समझो। somnath mandir. somnath mandir की गिनती बारह ज्योतिर्लिंगों में सर्वप्रथम ज्योतिर्लिंग के रूप में होती है। प्राचीन काल में इसका शिवलिंग हवा में झूलता था, लेकिन आक्रमणकारियों ने इसे तोड़ दिया।
माना जाता है कि 24 शिवलिंगों की स्थापना की गई थी, उसमें सोमनाथ का शिवलिंग बीचों बीच था। गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र के वेरावल बंदरगाह में स्थित इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसका निर्माण स्वयं चंद्रदेव ने किया था। इस स्थान को सबसे रहस्यमय माना जाता है। इस मंदिर को अब तक सत्रह बार नष्ट किया गया है और हर बार इसका पुनर्निर्माण किया गया। धन्यवाद। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए फैक्ट्स के साथ।